हाई फ्रेंज वेल्कम बैक टो माई चैनल फ्रेंज आजें हूँ तमने गवना लोट माथी नान खटै के वी रिते बनावी ए रेसेपी बता अनी चूं मेयदा लोट माथी तो तमने नान खटै बनावी ने बवबदिवार खदी असे पन आ रेसेपी तमने जरूती ट्राइ कर जो आमाम में मैयदानों बिल्कुल यूज नाथी करयो खाली गवना लोट माथीज बनावी छे तो पन एनो टेस्ट अने ट्यक्सियर से मैयदा माथी बनावी होई ए रितनों छे तो चालो जडब थी जोई लेए आने के वी रिते बनावानी सवथी पेल्ला एक वासन माँ एक कप गवनों लोट आड़ करीशु जी आपने रोटली बनावा लोट लेए एज लोटनों में ये यूज करियो खे तेमा और दो कप पावडर शुगर आड़ करीशु पिंच ओप बेकिंग पावडर आड़ करीशु वन टीस्पून इलाइ पावडर आड़ करीशु अन्या बद्दी वस्तु ओने सरस रिते मिक्स करीशु अहियं में हाफ कप ओगाडेलू देशी गी लिदू छे एनने आपने थोडु थोडु आड़ करीशु एक टाइम मां थोडु कज गी आड़ करवानू छे बद्दु गी एक साथे आड़ लोट तैयार छे हवे ते माथी आपड़े नान खटे बनावीशु अहियं थोड़ाक पिस्ता में गानेशिंग माटेली दाचे अने बेकिंग ट्रे ने फोईल थी रैप करीने बेक करवा माटे रैडी करी दिदी छे अवन ने आपड़े 375 फेरन हीट अथवा तो 191 सेल्सि हाथ ने ग्रीस करी लेशु गीथी हवे वन टेबल स्पून जेटलू मिस्रनने हाथ मालाई नान खटाई बनावीशु सवथी पेला एनो गोड़ शेप आपीशु पछी तेने हाथ थी थोड़ू प्रेस करी लेशु अन्ने आजु बाजुनी कीनारियोंने पन सील्क करता ज अन्ने एक आडो कापो आड करीशु जेना थी नान खटै अंदर थी बहुँ सरस रीते बेक थाई जसे अन्ने अवे पिस्ता थी इने गानिश करी लेशु सेम अविज जिते बिजी बद्दी नान खटै ने आपणे र्याडी करीशु हवे तेने आपणे बेकिंग ट्रेमा पर अवन ने प्री हीट करीने राख्यु जे नान खटै ने हवे बेक करवा माटे आपणे अवन मा मुखी दैसु 18-20 मिनिट सुधी दर एक अवन ना सेटिंग अलग अलग होई चे तो आ नान खटै ने बनता वत्तो ओचो टाइम लागी सके छे अहीं मने टोटल 20 मिनिट ल प्रेंज तमें मरी आरेसेपी जरूती ट्राइए कर जो अने मने कमेंट बॉक्स मा जनाव जो के तमने आरेसेपी के वी लागी तमने जो मारूआ वीडियो पसंद आवे होई तो लाइक कर जो अने शेयर कर जो मरी चैनल ने सबस्क्राइब करवानू ना बुलता फरी थी